नमस्कार दोस्तो टीचिंग अप्टिट्यूड क्लास फॉर आज किस क्लास में हम जाने वाले हैं मैथड ओफ टीचिंग टीचर सेंटर वर्सिज लर्नर सेंटर मेथड के बारे में आज हम जानने वाले हैं और इसमें हम मुखे रूप से लेक्ट्षर एंड डेमॉन्स्ट्रेशन मेथड समुष सिक्षन सुक्सम सिक्षन मिसरित सिक्षन ब्रों ब्रेंस्ट्रॉमिंग मेथड इतियादी के बारे में बात करने वाले हैं यह काफी important topic का दोस्तों हमारे लिए क्यूंकि इसमें से पहले question आ चुके हैं और आगे भी इसमें से question आने के संभावना है तो दोस्तों इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तों अगर आपको net or jar चाहिए तो हमारा paid course जरूर जोइन किजी इसमें हम आपको क्या देने वाले हैं नमबर एक 2022 के new updated notes देंगे नमबर 2, 2012 से लेके 2020 तक सभी shift के question paper हिंद इंग्लिस में देंगे नमबर 3 पे दोस्तों हम आपको 2012 से लेके 2020 तक सभी shift के unit wise question आपको देखने को मिलेंगे नमबर 4 पे दोस्तों आपको unit wise के अलावा आपको sub topic wise question भी देंगे आज तक जैसे जो भी type of research से question आजके वो अलग है, type of company question से जो भी question आजके वो अलग है यानि कि sub topic wise question भी आपको मिलने वाले है नमबर 5 के दोस्तों हम आपको old 10 unit की and free videos देने वाले हैं इसके अलावा भी आपको paid course में बहुत कुछ मिलने वाला है हम आपको math or TI के सभी question का solution प्रोवाइड करवाएंगे और इसके साथ दोस्तों हम आपको ये विताएंगे कि ऐसे कौन से question है जो बार वार एक्जाम के अंदर repeat होते है तो दोस्तों देख इस बात की, अभी जोईन कीजी हमारा paid course क्योंकि निमीजीनेट है तो ज्यारब है दोस्तों सबसे पहले हम बात करते है method of teaching in institution of higher education higher education के अंदर किस तरह का method अपना जाता है teaching का, देखे इसके अंदर सबसे पहले बात आती है teacher center method की बात आती है कि teacher किस किस तरह का method अपनाता है सबसे नंबर एक पे है दोस्तों व्याक्यान विधी, lecture method है और ये काफी पुराना method है दोस्तों सद्यू से चलता हुआ आ रहा है उसके बादे हम बात करते हैं परदर्शन विधी, समूशिक्षन, समिक्षा विधी और परशनोतरी, इन सभी के बारे हम डिटेल से जानेंगे और सबसे बारे हम बात करते हैं इसके नंदर व्याक्यान विधी की बात करते हैं जैसा कि बात से ही पता चल रहा है दोस्तों lecture method यानि कि इसके नंदर हम व्याक्या करते हैं किसी चीज की बहुत अच्छे तरीके से समझाने की कोशिस करते हैं इसके बारे में James M. Lee ये क्या कहते है व्याख्यान एक सम्हुशिक्षण विदी है जिसमें सिक्सक किसी विशिश परकान या समस्या पर साबधानी पूर्वक व्याख्यान त्यार करता है उसके बारे बताता है विरनातमक भासन देता है और चारिक भ रहता है और विद्यार्थी निश्क्रिय रहता है सिदी सी बात है दोस्तों जब हम लेक्चर सुनते हैं किसी का तो हम आराम से बैठ जाते हैं उसकी बाते सुनते रहते हैं इसके अंदर सबसे ज्यादा एक्टिव क्या कौन होता है टीचर इसके अंदर सबसे ज्यादा एक्ट प्रोल होता है जो टीचर है वो ही अपने हिसाब से बताएगा अपने हिसाब से कलास शुरू करेगा अपने हिसाब से बीच में रूखेगा यानि कि पूरा परभूतव होता है टीचर के पास में संप्रेशन शिक्षन नीती होती है इसमें व्याख्यान कथन एम विवरन ये सा कि student को अच्छे से समझ में ask कि तकनी को सायक साधनों का प्रयोग यह हो सकता दोस्तो स्टूडboy री जो Серभव चाहे तो अलग-अलग गड़ तकनीक का यूज कर सकता है या तकन विदी के अंदर इसके अंदर क्या होता कि एक एम होता है किसी में को कर रही व्याख्यान दिया जाता है और आगे हम बात करते हैं दोस्तों सिक्षण सिधान्त के बारे हम बात करते हैं व्याख्यान विधी में क्या क्या सिक्षण सिधान्त हो सकते हैं बोले गए सब्दों की प्रभा सिलता जब हम लेक्चर दे रहे हैं तो लेक्चर ऐसा होना च चाहिए उदिस्य की प्राप्रप्र प्राप्ति जो हम लेक्चर दे रहे हैं उसका उदिस्य होना चाहिए वह उदिस्य पूरा भी होना चाहिए यह नहीं है कि जैसे मानके जलिए कि हम कई बार देखते क्लास के अंदर Lennox екटीचर थी दो घंटे जब वो तो इसने बताई नहीं और बहुत ज्यादा टाइमेश्ट कर दिया तो यह दोस्तों उसके अंदर उदेश्य की प्राप्ति होनी चाहिए आगे मात करते हैं व्यक्तिगत संपर्क होना चाहिए अगर हमें बहुत अच्छे तरीकी से कमने वह तीचिंग करनी है तो स्ट हे देते गे देते चे उसके बारे में अच्छे से पता ही है सपरष्टी करन् के लिए मोगा सपरष्टी करन्त होना चाहिए उसके अंदर kohl rough का случайल का विकास यानि कि स्किले एसा होना चाहिए लैक्टर हमारा जिसले में व्रक्रति और और ये पोरक्ता प्रदान करने वाल कर दिया ऐसा नहीं होना चाहिए और इसके बाद में हम बात करते हैं दोस्तों व्याख्यान विधी की दोस्त क्या है क्या लिमिटेशन है इसकी इसमें देखिए अधिगम का प्राकरतिक साधन नहीं है यह देखिए अधिगम यानिकी सीखने का यह नेचरल तरीका नहीं है दोस् सोरी इसके इनर teacher center में होता है इसके इंदर sixth student का अधिक बोजु इसके नदर जो teaching का बहुत जियादा बोज़ हो सकता है ईकुसल say six अगर जो six ए जो टीचर है वो अच्छे से ज्यान नहीं है उसको कि चीज़ का अच्छे से पता नहीं है तो हमारे स्टडी अच्छे से नहीं होगी और पर पुस्तक व्यकलप इसके अंदर कया होता कि पुरे एक घंटे उनके सामने सुननना है उनको ध्यान से सुननना ठीक है तैयार शामगरी और आगे करते हैं और मनुब्यानीक भी हो सकता है निमन कख्षा के लिए अनुकुल नहीं जो छोटी कख्षा हैं दोस्तो उनके लिए अनुकुल नहीं है और किर्यात्मक उदेशों की फूर्ति में श्योग उप्योगी नहीं है खिर्यात्मक उदेशों की जो action-based कोई कारी है जैसे practical ways कोई चीज है तो उसके अंदर ये सही तरीके से लागू नहीं होता practical ways चीज के अंदर क्या है दोस्तों हमें practical करके देखें किसी चीज को तभी वो हमें समझ में आएगी केवन lecture सुनने से हम किसी चीज को अस्पर से नहीं समझ सकतें काफी बार हमें practical भी करके देखना पड़ता है और उसके बाद में हम बात करते हैं दोस्तों demonstration method की बात करते हैं lecture and demonstration method इसके अंदर क्या होता है दोस्तों हम lecture भी देते हैं plus में demo भी करके दिखाते हैं इसके अंदर और ये काफी प्रभावसाली विदी है दोस्तों डेमोंस्ट्रेशन और इसमें से पहले कोशन आज चुके दोस्तों और हम कोशिश करेंगे लाइ मोग टेस्ट में इस से रिलेटर जितने वी कोशन आए हैं वो आपको करवाएं विद्यारति हैं हम सिख्षक दोनों की दोनों हिश्क्री रहते इसके अंदर दोनों एक्टिव रहते हैं सिख्षक सिधांतिक भाग का विवेचन करने के साथ साथ नीती का सत्यापन भी करता है यानि कि इसके अंदर क्या होता है लेक्चर तो देते ही है ठीक है जैसे लेक्चर के दुरान उसे ने कुछ सिधांत बत होता है इसकी विशेष्टा है क्या होती है छोटी कख्षाओं के लिए अधिक उप्योगी अगर हमारी क्लास का जो साइज हो छोटा होगा तो यह बहुत ज्यादा उप्योगी होगी सिक्षन में कम शमय लगना इसमें कम शमय लगेगा बच्चे को समझने में अगर हम थ्योरी के बारे में ज्याद आपको बताने की ज़रूरत नहीं है आप खुद समझदार है सिधान्तों को सपष्ट रूप से समझना यह वही सारी चीज है दोस्तों थ्योरी करेंगे उसके बाद हम डेमो करके देखेंगे तो हमारे पास सिधान्त जो है वह बहुत अच्छे तरीके स क्लियर हो जाएगा इसके दोस्त क्या क्या हो सकते दोस्तों विद्यार्थियों को समय प्रयोग करने के उसर ना मिलना इसके अंदर हो सकता है कि टीचर खुदी डेमो कर रहा है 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 तो वह क्या है कि उसके अंदर अगर विद्यार्थियों मोका नहीं मिलेगा तो अच्छे त्रीके से नहीं शीख पाएगा इसी तिरीके से एक example लेता हूँ आपको मैं बहुत जबरolly आपको उसके बाद आपको अच्छे से समझ में आजाएगा ज Isaac 파 थरोटी बनाते हम यह रोडी बनाते अगर हमें सो बार भी बताया जाए यह बेलन होता है और यह चकला होता है चकले के ऊपर हम आटा रखते और आटे को इस तरह से बेलते अगर ये चीज हमें डेमो करके 1000 बार भी बताई जाए तो क्या हम 1000 के बाद पहली बार में ये नोटी बना लेंगे ने बना पाएंगे न तो उसके लिए क्या है उसके लिए हमें प्रैक्टिस करना जरूरी है हमारे लिए प्रैक्टिस करना जरूरी है बहुत ज्यादा जरूरी है केवल डेमो देखना ही जरूरी नहीं है खुद भी प्रैक्टिस करना बहुत ज्यादा जरूरी है ठीक है और औ अच्छे तरीके से नहीं देख पाएंगे कुछ चीज मिसिंग हो जाएगी तो इनकंप्लिट जानकारी होगी और इसके इंदर है विद्यार्थियों की अभिरूची कार्यक्षमता तरक्षिल कल्पना तथा सवतंतर चिंतन जैसे गुनों का समूचित विकास नय होना अब दे इच्छा सकती कल्पना सक्ती चिंतन सक्ती सभी की अलगलग ہो सकती है हो सकता है मानके चलिए किसी को थोड़ा सा देमो कहते नशेण को इसाहा काफी है कई बच्छे होते हुए ऐसे होते हैं कि उनको थोड़ा सा बताने से ही वो समझ आएंगे तो टीचर क्या सोचेगा भई मैंने थोड़ी सी चीज समझा दी सभी को चीज समझ में आगी लेकिन हो सकता है दूसरी स्टूडेंट को समझ में ना है तो यह इसमें प्रोलम हो सकती है आगे हम बात करते हैं द दोबारा से देखिए दोस्तो इसके अंदर क्या है समुशिक्षर में दो या दो से अधिक शिक्षक यानि कि टीचर दो या दो से अधिक टीचर एक ही समय में बच्चों को ग्यान देते हैं इसमें हो सकता है एक से दा एक सिक्षक से धन्तिक बातों का जिकर करें तो दूसर सिक्षक बच्चों को वेभारिक रूप से बात समझाए यह वही चीज आगे दोस्तों हो सकता है एक टीचर थियोरी बताई और दूसरा टीचर उसको प्रैक्टिकल करके दिखाई तो कुछ भी हो सकता है दोस्तों इस दुरान विचार गोश्टी परी समाद पैनल चर्चा भी हो सकती है समू सिक्षन के क्या क्या लाव है दोस्तों इस विधी में बच्चों दवारा सबसे अधिक विश्य को सांजा किया जाता है यानि कि जब दो टीचर मिलके पढ़ाएंगे तीन टीचर मिलके पढ़ाएंगे तो ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा विश्यों को हम सम प्ति पाएंगे इसके जरीए सिक्षन में काफे चुधार किया जा सकता है जी बिल्कुल सही दोसों काफे इंप्रुमेंट किया जा सकता है टीचिंग के अंदर समुषिक्षन की क्या-क्या नेगिजिव आते दोस्तों क्या-क्या हानी है वो भी हम देहिलते हैं इसमें अधिक शिख्षक की आवशक्ता होती है ठीक है जैसे उपर पता ही चला ना जैसे समुष शिक्षन दो यह दो से अधिक व्यक्ति पढ़ाए टीचर पढ़ाए तो सिदी सी बात उसमें ज्यादा टीचर की आवशक्ता होगी हमें यह विधी सभी विश्यों को पढ़ाने में अब देखिए अगर इसके अंदर विशेश वाला टीचर नहीं है अगर हम ऐसे कोई टीचर ले आए तो हमें प्रोब्लम क्रियेट हो सकती है हमें अलग-अलग विश्य के हमें स्पेसलिस्ट लेके आने पड़ेंगे तब ही हमारी समुष शिक्षन विधी कामियाब होगी इ जोजना निर्मान और निर्धारन में काफी समय लग जाता है इसमें पूरी प्लानिंग बनानी पड़ती है कब कौन पढ़ाएगा कौन सा टोपिक पढ़ाएगा कैसे पढ़ाएगा क्या करना है कैसे करना है तो इसमें थोड़ा सा ज्यादा समय लग सकता है और आगे हम बा कार्य करना चोटे लेवल पर टीचिंग करना सुक्षम सिक्षम कम समय में अधिक लाभान वित करने का तरीका है यानि कि कम समय में हम ज्यादा से ज्यादा प्रोफिट देने की कोशिस करते हैं तल का प्रियोग कर बच्चों के छोटे छोटे ग्रूप को इसके अंदर पढ़ा बच्चों को तो एक तो क्या होता कि छोटे लेवल पर बच्चे बहुत ज्यादा कोशन करते हैं है तो इसके अंदर यह है दोस्तों और काफी तरह की चीजे दोस्तों आप यहां से पढ़ना चाहिए तो पढ़ लेना दोस्तों बिलकुल असान है कोई मुश्किल इसके इसके अंदर क्या होता कि नए सिक्षन कोशल को नियंतरित प्रस्थितियों में आतम साथ करने योग्य बनाता है इसके अंदर क्या होता है दोस्तों कि कोई भी अगर हम नई टेक्निक सिखा रहे है नई स्किल सिखा रहे है तो बच्चा क्या है कि उसे जल्दी आतम साथ करे अगर बड़े लेवल पर करेंगे तो वो जल्दी से सीख नहीं पाएगा जल्दी से उसको अपना नहीं पाएगा और इसके अंदर क्या है कई सिक्षन कोसल में योग्ये बनाता है इसके अंदर क्या है कि छोटे लेवल पर जब हम करेंगे तो नई-णई स्किल बच्चा सीख स यह तो दोस्तों कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं इसके इंदर बिल्कुल आपकर लेना और माइक्रोटीचिन्ग का साइक्पिल करते हैं फिर पर्ति पोश्टि करते हैं निकी सबसे पहले में लैसन की प्लानिंग बनाते हैं क्या पढ़ाना उसके बाद में तीचिंग क्या उनका जवाब है क्या उनको समझ में आया है या नहीं आया उनसे हम फीड़वेक लेते हैं फिर क्या करते हैं पुने पार्थ योज़ना बनाते हैं री लेसन प्लानिंग बनाते हैं जो हमने फीड़वेक लिया है उससे हम देखते हैं बच्चों को समझ में आया या नहीं है आगे हम बात करते दोस्तों सम्हुर् recepion की विशेस्ता क्या है micro teaching की क्या क्या खूबिया है इसमें जो संख्य होती है दोस्तों बच्चों की 5-10 के बीच होती है 600 Сегодня国 CL EPA Se57 10-20 कि बीच में होते हैं और यह कॉशन दोस्तों इसमें से पहले कोशन आचका है even आप all day question paper करेंगे तो इसमें से question आ चुका है कि सिक्षन की अवधी कितनी होते हैं तो इसके अंदर अवधी होते हैं पांच से freedom वो अपने आपको free समझते हैं बहुत confidence होता है उनके अंदर बात करने का कुछ वी चीज समझने का इसमें पुने सुधार का अवसर अगर बच्चा गलती कर देता है तो वो दोवारा से उसको ठीक कर सकता है क्योंकि उसको डर नहीं है कि ज्यादा नहीं है मेरी बेजती नहीं होगी तो वो बिल्कुल असानी से दोवारा से उसको ठीक कर सकता है यह सात्तर अध्यापक के इंदरित होती है यह क्या दोस्तों दोनों इसके अंदर होते हैं तीचर और स्टूडेंट दोनों के दोनों सेंटर में होते हैं इसके अंदर और इसके अंदर हम बात करें दोस्त बिल्कुल असान असान है यह लगो अभदी में अधिक दक्ष बनाती है यह कम समय में ज्यादा नोलेज देती है ज्यादा हमें दक्ष बनाती है ज्यादा हमें विक्षित करती है परती पुष्टी तुरंट प्राप्थ होती है फीडवेक जो हता दोस्तों बहुत जल्दी प्राप्थ होता है स्टूडेंट से भी टीचर शेवी हर जगे से इसके अंदर देख लेगा दोस्तों कोई ज्यादा मुश्किल नहीं है आगे हम बात करते है समिक्षा विधी इस विधी के अंदर क्या होता है चर्चा विधी समुषिक्ष्ण व्याख्यान विधी इन सभी अवलोकन करने को समिक्षा विधी कहते है यानि कि एनलेसिज करना सिधी सी बात समिक्षा करना समिक्षा का मतलब क्या होता है दोस्तों समिक्षा का मतलब यह ह होता है जो सच जो सही है सही को सही का हो गलत को गलत का हो यानि कि सही फीडवेक देना सही तरीके से उसका अवलोकन करना ठीक है तो वो क्या होता है वो होता है हमारा समिक्षा विदी होता है इसमें सिक्षक अवलोकन करता है कि उसे ने क्या पढ़ाया है कितना काम रह चुका है उससे क्या-क्या गलतिया हुई है और उसे आगे कैसे बढ़ाना पढ़ाना है तो वो पूरी समिक्षा करता है पूरा एनलिसिस करता है अपने आपका आगे हम बात करते हैं दोस्तो परसनोत्री विधी इस इसके अंदर इस विधी को सुक्रात विधी के नाम से जाना जाता है इसमें विशेश रूप से तीन बातों पे ध्यान दिया जाता है नंबर एक पे दोस्तों परसन निर्मान कोशन का निर्मान किया जाता है नंबर दो पर प्रस्तुति कर्ण उनको प्रजेंट किया जाता है सम्बर तीन पे बच्चों दवारा ही नवीन ज्यान देना ठीक है तो यह होता है दोस्तों इसके अंदर मुखे रूप से पर्शन पर्शनोत्री की जाती एक दूसरी से पर्शन पूछे जाते सवाल जवाब किये जाते हैं और इस विधी में बच्चे अधिक्ष करिये रहते ह हैं और हमने क्लास में भी देखा ना दोस्तों आपको अगर याद हो तो जैसे छोटी क्लासों के अंदर पहले क्या होता था कि जैसे एक मॉनिटर को खड़ा कर दिया जाता था और उसे टीचर कहता था कि सभी से तेरे को कोशन सुनने है ठीक है और हमारी क्लास में जो मॉनि सुनता था और उनको बैठा दिता था ठीक है ऐसा होता था तो काफी मज़ा आता था उस टाइम अगर आपकी ऐसी कोई याद आना तो जरूर बताना दोस्तों जरूर बताना कि क्या आपकी क्लास में कभी ऐसा हुआ क्या आपने आपने कोश्चन सुने बच्चों से क्लास में खड़े करकर के और आपने किसको बैठाया है अपने मित्र को बैठाया है या नहीं बैठाया है तो बताना बताना दोस्तों जिरूर बताना केमेंट वॉक्स के जुरी है और आगे हम बात करते हैं दोस्तों इसके अंदर कि उदेश से क्या-क्या होते हैं प्रशनोत्री विधी करना आतम विश्वास में वृध्धी करना और अनुशासन पुन्रावर्ती तो यह चीजी होती है दोस्तों प्रशनोत्री विध्धी के इंदर कोई ज्यादा मुश्किल नहीं है आगे हम बात करते हैं दोस्तों ग्रूप सारे चीजों पर हम विचार करते हैं गुरूप डिसकसन करते हैं एक दूसरे से सवाल जवाब करते हैं इसमें यह होना चाहिए यह होना चाहिए ऐसा हो सकता है यह हो सकता है वह हो सकता है यान कि पूरा उसके वारे में हम जानने की कोशिस करते हैं इसमें समंदो का विसलेशन किया जाता है उनकी तुरुना तथा उनका मुल्यांकन किया जाता है और निसकर्स निकाला जाता है और क्या क्या टाइप हो सकते दोस्तों इसके डिवेट हो सकते हैं सिंपोजिम हो सकते हैं पैनल डिसकसन हो सकते हैं ब्रेंस्ट्रॉमिंग हो सकते हैं merit of group discussion क्या है दोस्तों सपश्टी करन होना चिंतन का विकास होना समाधान की अभिवर्तितता सरजनात्मक्ता का विकास अज्यात की खोज होना ग्यानम चिंतन का विकास और सहन सिलता का विकास सभी स्त्रों के लिए उप्योगी प्रतिभास साली विद्यार्थियों की पहचान ह हो जाती इसके अंदर जो ग्रूप discussion करेंगे और उसके अंदर जो अच्छे तरीके से explain करेंगा थो हमें पता चल जाएगा कि यह स्टूडेंट बहुत अच्छा है और जो स्टूडेंट कत्राएगा बोलने से जो बताएगा नहीं अच्छे से तो पता चल जाएए इसको नो इनने लेना ग्रूप discussion के अंदर क्या होता है हम सामुई के निनने लेते हैं सामुई का अधिगम एक साथ हमारा विकास होता है सभी का विकास होता है मान के चलिए एक कोई व्यक्ति ग्रूप के अंदर कुछ बात्ते बता रहा है तो उसको सुनने वाले तो बहुत से लोग ह ना तो उन सभी का विकास हो रहा है, सभी का अधिगम हो रहा है, समाजिक अधिगम, हमें group discussion करते हैं, तो हमें ये पता चलता है कि हमें किस तरह से बोलना चाहिए, किस तरह से सुनना चाहिए, तो हमें social अधिगम भी होता है, social learning भी इसमें होती है, इसकी सीमाई क्या हो सकते है सभी परकरणो और या एकाईयों के लिए यह अनुकूल नहीं हो सकता, भटकने के और सर इसमें हुम भटक सकते हैं, क्यूंकि group discussion करेंगे तो हो सकता है, कोई कोई बात करें कोई कैसे बात करें, क कैसे ही इशारे करें, होता है न यहीं सब लोग group discussion करते हैं, काफी बारा स्कूल या जब मैं टीचिंग करता हूं तो कितना यादे आते हैं हमारे स्कूल की तो उसके इंदर क्या होता था मैं आपको एक किस्सा बताता हूं आपके साथ भी ऐसा हुआ है अगर हुआ है तो आप जरूर बताना टीचर क्या करता था कि मेज के उपर वो समझा समझाता था कोशन समझाता ता और कहता था कि सभी बच्चे यार जाहिए चारोर खड़े हो जाहिए तो यंदर पता है क्या करते थे, पीठ पे phoen चला देते थे, किसी ठपड मार देते थे, पीछे से, कभी कुछ करते थे, कभी कुछ करते थे, छेटते थे, मज़े लेते थे, ठिक है, तो गूर्प discussion के अंदर ये प्रोल्म हो सकते है, भटकने के आउसर हो सकते हैं, रहए अधीकार और ग brainstorming method है इसके अंदर कैया दोस्तो समस्य एम रचनात्मक अमुख 1963 में एस बौर्ण ने इसको दिया था दोस्तो brainstorming method के बारे में 1963 में स बौर्ण ने बताया था इसको विचार मंथन भी कहते हैं इसके इसके अंदर क्या होता है दोस्तों सम्हू के सद्य से किसी समस्या पर अपने विचार प्रस्तूत करते हैं इसके अंदर कोई समस्या दी जाती है बच्चों को और बच्चे उसका समाधान खोजने की कोशिस करते हैं और एक दूसरे से वाद विवाद भी कर शकते हैं इसके अं से तरह से 5000 के लिखता है और फिर लास्ट के अंदर टीचर हमें बताता कि इसका रील में बनाना ये साईन यहाँ पर फॉंट गल्थ हो गया है यहाँ है साधनों का chain आंकडों का momentsipe क्रों करना विचारों का निरलने करना विचारों का chain करना विचारों का प्रिक्शन और यह देख लेना दोस्तॉं वैसे जदा मुश्किल नहीं यह और इस में से ज्ञादा 근육 यह इसने आये हैं वैसे आये है ब्रेंड मैफरर मेंसे दो कोशन आये हैं अज तक फिर वी आप इनको देख लेना दोस्तों Nam क्या क्या है दॉस्तों ध्द्यान उतेजित करना इससे क्या कि attraction होते हैं बहुत ज्यादा attraction होती है अभी रूची का विकास कलपना का विकास student सोचते वह हाँ इसका क्या answer आ सकता है क्या answer आ सकता है बहुत अच्छे तरी किसे सोचने की कोशिश करते हैं विचारों का विकास समाधान खोजना उसमें देखते वह इसका क्या solution हो सकता है क्या समाधान हो जकता है इसका परसंता एवम संतुष्टी परसंता कब होती है जमान के चलिए दस श्टूडेंट से हमने पूछा question और दस में से दो स्टूडेंट का right हो जाता है और हम कहते वह इन दो स्टूडेंट का right हुए तो उनको बहुत खुशी होती है इसके अंदर तो यह चीज़ है दोस्तों इसमें आगे हम बात करते हैं इंडवीज्वल teaching method के बारे में इसके बारे में J.S.Burner ने बताया था और इसके अंदर जैसे नाम से पता चलना है इंडवीज्वल यानि की व्यक्तिगत रूप से पढ़ना इसके अंदर और इसमें नवीन ग्यान की खोज करनी पढ़ती है इसमें तथ्यों की व्याक्या इस प्रकार से की जाती है जिसमें नवीन तत्यों का बहुत होने लगता है देखिए इसके अंदर क्या होता है जैसे हम मान के जन्ते हम डिस्टेंस एजूकेशन से पढ़ते हैं तो उसमें हमें खुद खोजना होगा कि किस तरह से हमें पढ़ना है अगर कहीं पर प्रोलम आने तो उसका प्र एक चैसता है क्या होती ही इसके अंदर खोजकरता बन जाता है इंसान यह बिल्कुल सही है दोस्तों मैंने दिस्टेंस एजूकेशन की थी तो बहुत सारे चीजे मेरे को फाइंड आउट करनी पड़ी थी बहुत फाइंड आउट करना पड़ा था मेरे को कहीं से हेल्प नह इसके बारे में रचनातमागचिंतन विकास में सहईक इसमें Creativity बढ़ जाती है हमकिसी चीज़ को किस तरह से जल्दी कर शकते और अच्छे से कर शकते हैं यह हमारे Creativity आनि melee सुझ राधी है कि इसके अंदर नए ज्यान की खोश होती है इसके दिवारा विशलेशन, संसलेशन की समता व्यक्सित होती है क्योंकि जब हम खुद करके देखेंगे तो उसमें हमारा माइन्ड बहुत ज्यादा वर्क करेगा और प्राफ्त ज्यान सथाई इसके इसके अंदर जो ज्यान प्राफ्थ होगा वो स्थाई होगा वो स्थाई क्यों होगा क्योंकि ये सारे चीज़ें हमने खुद की है प्रैक्टिकल की है अपनी और से की है इसलिए ये क्या होगा स्थाई होगा पर्मानेंट होगा इसकी सीमाई क्या हो सकते है क्या क्या दोस हो स अच्छे से समझ में आ जाएगा आपने वी अपने जिन्दगी के अंदर बहुत से चीज़ें सीखेंगे अपने आप सीखेंगे जैसे अगर वहाँ पर हमें कोई टीचर बताने वाला हो कुछ कोई करने वाला हो तो उस चीज़ को हम एक साल में शीख रहें अपने आप वह हो सकता हम तीन महिने में शीख जाए तो यह चीज़ होती है दोस्तों आगे हम बात करते हैं सवतंतर अध्यन निती ऑपन लर्निंग इसके क्या होता है प्रोजेक्ट वर्क विद्यारती चोटे-चोटे समूमें काड़े करना सवतंतर रूप से समस्याओं को हल करना व्यक्तिकत गुणों का विकास मूल इसके अंदर क्या होता है जो स्टूडेंट होता है वह बिलकुल फरी होता है भाई तू जो चाहें वह कर ले देखिए हमारे वह होती था ना जैसे स्कूल के अंदर लाश्ट की घंटी होती थी कई बार आपको पता होगा उसके अंदर यह होता था पूरी छोट थी किसी भी विश्य का काम करो कुछ भी करो पूरी छोट थी ठीक है तो उसको हम क्या कहेंगे एज ऑपन लर्निंग उसक अंत्रोदृष्टी वे समझ विक्सित करना यह फिर से फॉंट चेंज हो गया देखिए इसके अंदर थोड़ी सी प्रोब्लम है दोस्तों हम ठीक कर रहे हैं जब हम PDF क्रियेट करते हैं तो PDF क्रियेट करने में फॉंट चेंज हो जाते हैं काफी वारी प्रोब्लम होती है अनिर्देशन प्रदान करना आतम प्रेरित कारियेशायों को प्रोचसहंद देना जब हम ऐसाइमेंट देते हैं तो बच्चे के INDRA क्या आतम प्रेरित वो अपने आको प्रेरित करता वे मेरे को एक काम करना है अगर में काम करूंगा तो मेरे को कल गुड मिलेगा very लेगा है याद है वंधून मिलाया नहीं ला मिला तो कमेंट वोक्स के लिदर जरूर बता ना किन को वेडिकुट मिला है और मिलने वे कितने खुष होते थे आज चाहिए कुछ विदे दो है ना आज वो खुशी है ही निया और क्या करें क्या करें ऐसा मन कर रहां दोबारा से बच्चे बन जाए और फिर वेरी गुड ले कितना मजा आता था यार एक छोटे से वेरी गुड के अंदर तो क्या लरे यादे है बस यह पढ़ ले ना दोस्तों कोई ज्यादा मुश्किल नहीं है और बड़ा ही इंट्रेस्टिंग है बड़ा ही इमोशनल चैप्टर है टीच देख लिना दोस्तों निपणतां ड्रिल समझधी अनूसंधान समझधी अपचारिक समन्धी यह पढ़ ले ना दोस्तों कोई ज्यादा मुश्किल नहीं है आगे हम बात करते हैं इसके अंदर करते हैं कि बच्चे को खुद खोजविन करनी होते हैं बच्चे को समस्या दे परते नहीं पड़ती बच्चा खुद ही समस्या का समाधान निकालने की कोशिश करता है और यह इसमें देख ले ना दोस्तों हिंदी इंग्लिस दोनों लेंग्विज में हमने इसमें दिया हुआ है आगे हम बात करते दोस्तों आगमन विधी की बात करते हैं इंडेक्टिव म रेखर देखे आगमन विधी के अंदर क्या होता है इसमें सबसे पहले बच्चे को उधारण देते हैं जैसे की मानके चले हम किसी भी चीज का एक्जांपल देंगे सबसे पहले उसको gravitational force के बारे मैं बता रहें उसको तो उसको example देंगे ना जैसे कि save है, save को ऊपर से छोड़ते तो नीचे गिरता है या फिर कोई भी चीज लेंगे उसके सामने और उसको practical करके दिखाएंगे, उधार्ण देंगे, तो क्या है कि बच्चा बहुत अच्छे तरीके से उसको समझ पाएगा आगमन विधी के अंदर उधार्ण दिया जाता है यह देखे, जैसे इसको आप ऐसे याद रख सकते, आगमन उधार्ण, ठीक है, आगमन मिन्स उधार्ण, ठीक है, और इसमें क्या होता है, विसीष्ट से समानने की और चला जाता है और यह प्राथ्मिक स्थर पर ही सबसे अधीक अच्छी विधी है प्राथ्मिक स्थर पे मिन्स, जब बच्चा स्कूल में पढ़ने लगता है, तब यह काफी अच्छी विधी मानी जाती है आगे मात करते हैं दोस्तों यहाँ पे हिंदी इंगलिस दोनों पढ़ लेना ज़्यादा मुश्किल नहीं है दोस्तों आगे हमारे पास निगमन विधी है डिटेक्टिव मैथड है दोस्तों निगमन विधी में हम पहले नियम देते हैं अब देखिए इसका भी इसका भी देखिए हिंट मिल गया निगमन विधी मतलब नियम निगमन निगमन विधी में हम सबसे पहले नियम देते हैं बच्चों को और उसके बाद में हम किसी चीज का किसी समस्या का समाधान निकालने की कोशिश करते हैं बच्चा नियम को आतम साथ करके तेजी से सीख लेता है बाद में वे नियमों से नियम बनाना भी सीख लेता है जैसे मैत का एक्जामपल ले मैत के अंदर क्या होता है सबसे पहले हमारे पास एक ठीक है तो मैंने बहुत ही अच्छी ट्रिक आपको बता दिये आप याद रख लेना और कोई दिक्कत नहीं होने वाली आपको और इनसे रिलेटेड़ दोस्तों आज तक जो भी कोशिन आए हैं वो हम लाइव मोग टेस्ट में करने की पूरी-पूरी कोशिस करेंगे तो दोस् कमेंट वोक्स के अंदर जिरूर बताना दोस्तों देखते हैं किस-किस को क्या याद है तो दोस्तों आज के लिए इतना ही थैंक्यू वेर्मेच दोस्तों अगर आपको नेट और जयार चाहिए तो हमारा पेड़ गोर से जरूर जोइन किजी इसमें हम आपको क्या देने वा तो दोस्तों देने वाले हैं इसके अलावा भी आपको पेड़ गोर्ष में बहुत कुछ मिलने वाला है हम आपको मैथ और इसके साथ दोस्तों हम आपको यह विताएंगे कि ऐसे कोशन है जो बार वार एक्जाम के अंदर रिपीट होते हैं तो दोस्तों देख इस बाप की अब ही जो इनकी जी हमारा पेड़ गोर्ष क्योंकि निमीजीनेट है तो ज्यारप है